इंडिगो एल लाइन के प्रमोटरों के बीच चल रहे विवाद का असर कंपनी के शेयरों पर पड़ता जा रहा है कंपनी के शेयर दस परसंट तक गिर गए हैं जिसे कंपनी को काफी नुकसान हो सकता है इंडिगो एल लाइन के प्रमोटरों का विवाद सब के सामने आ रहा ह प्रमोडर राकेश गंगवाल ने को फाउंडर राहूल भाटिया पर गंभीत गड़बड़ी के आरोप लगा है और ये कहा है कि पान की दुकान भी इससे बहता तरीके से मामलों को सुलजा सकती है और उनके बोल का असर कुछ इस तरह पड़ा कि कमपनी के शेया 7.7 प्रतिशत के नुकसान के साथ 1396.75 पैसे पर बंद हुए वहीं NSE में 11.12 प्रतिशत के नुकसान के साथ 1392 पर बंद हुए और इस गिरावट की वज़ा से कमपनी का मार्केट केप 6462.45 करोड से घटकर 5765.40 करोड पर रह गया है और मंगलवार को कमपनी का मार्केट केप 6227.85 करोड रुपे था कमपनी के CEO रायदत्ता ने बुद्वार को कर्मचार को पतलिक कर ये कहा कि विवाद सुलजा लिया जाएगा वगर इस मामले में एयरलाइन का कामकाश पभावित नहीं होगा इंडिको देश की सबसे बड़ी एयरलाइन है और 2004 में राकेश गंगवाल और राहूल भाटिया ने इसकी स्थापना की थी और इसकी पहली उडान 4 अगस्त 2006 से शुरू हुई थी लेकिन अब कमपनी के प्रमोटरों की आपसी खीषतान की चक्कर में कमपनी के शेयर में भा कमपनी को काफी नुकसान हो रहा है सब्सक्राइब आर चानल और प्रेस बेल आइकन फोर मोर अब्डेट्स